सो हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel science knowledge office में। सो गाइस, हमने इससे पिछले वीडियो में अति लघु उतरीय प्रश्न पढ़ा जो हमारे क्लास नाइन्थ history के फर्स्ट चैप्टर भौगोलिक खोज से रिलेटेड था। अब हम लोग इसमें इस चैप्टर का दीर्घ उतरीय प्रश्न को करेंगे, लॉन्ग क्वेश्चन को। तो चलिए बिना समय का अपने प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन है, bhaugolik khoj का तात्पर्य किस प्रकार विश्व की दूरियां घटाई, इसको समझना है, ठीक है ना। तो इसका उत्तर हो जाएगा, विश्व की प्रारंभिक सभ्यताओं के काल से ही व्यापार वाणिज्य पर, ठीक है ना, विश्व के प्रारंभिक सभ्यताओं के काल से ही व्यापार व्यापार एवं वाणिज्य परस्पर क्या हुए, संपर्क संपर्क कर रहा है, ठीक है ना, संपर्क का कारण रहा है, ठीक है ना। यह यह व्यापक मुख्यतः एक निश्चित, ठीक है ना, यह क्या था, यह व्यापक मुख्यतः एक निश्चित मार्ग के माध्यम से होता था। क्या होता था, जो व्यापार वाणिज्य वो क्या किसके माध्यम से होता है, एक निश्चित मार्ग के अंतर्राष्ट्रीय से होता था। परंतु विश्व की नई ऐसे क्षेत्र, ठीक है ना, क्या विश्व के कई ऐसे क्षेत्र, ठीक है, जिनमें जनजीवन तो विद्यमान था लेकिन शेष विश्व से उनका जुड़ाव नहीं था। मान लीजिए अगर कोई देश था और उसका दूसरे देश से संपर्क नहीं था, उसी को बोला जाता है। तो बहुत सारे जगह था जिसमें क्या था, उनका विश्व में उनका मतलब वहाँ पे मानव रहते थे, आदमी रहते थे, लेकिन क्या था, शेष उसे विश्व से दूसरे विश्व अर्थात दूसरे देशों से क्या होता, उनका जुड़ाव नहीं था। जैसे अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा एशिया के कुछ हिस्से, ठीक है ना, इस देश इन देशों के क्या थे, कुछ हिस्से थे, लेकिन उन लोगों का जुड़ाव इन देशों से नहीं था, ठीक है ना। अब देखिए, इन्हीं क्षेत्रों की समुद्री मार्ग द्वारा खोज हुई या समुद्री यात्रा से इन नए नए देशों का पता ल, पता लगा, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, भौगोलिक खोज कहते हैं, ठीक है। चलिए अब पैराग्राफ चेंज हो गया। अब इसके बाद अब आगे समझते हैं। देखिए, भौगोलिक खोज के कारण विश्व की दूरियां कम हो गई, ठीक है ना। क्या हुआ, भौगोलिक खोज के कारण विश्व की दूरियां कम हो गई। इस घटना ने पहली बार लोगों लोगों को संसार के बृहत भूखंड से परिचय करवाया, ठीक है। इस घटना ने क्या किया, पहली बार लोगों को क्या किया, संसार के बृहत यानी संसार के बड़े भूखंड अर्थात बड़े भाग से क्या किया, परिचय करवाया। और विश्व क्या हुआ, और विश्व के के देश एक दूसरे के संपर्क में आ गए, ठीक है ना। क्या हुआ, विश्व के देश एक दूसरे के संपर्क में आ गए। एशिया एवं यूरोपीय यूरोप की विभिन्न सभ्यताओं का जो पहले से अलग थी, परस्पर संपर्क स्थापित हो गए। जो उनकी सभ्यता अलग अलग थी, क्या हुआ, परस्पर स्थापित संपर्क स्थापित हो गई। यूरोप यूरोप वालों ने अपनी सभ्यता, संस्कृति, धर्म एवं इतिहास, साहित्य साहित्य का प्रचार प्रसार किया। इसके इसके कारण लोगों लोगों में आपसी मतभेद दोनों तरह से भावनाओं का विकास हुआ। फलतः इस प्रकार दूरियां, भौगोलिक दूरियां कम हुई।
दूसरा नंबर क्वेश्चन है भौगोलिक खोजों के कारण, ठीक है ना, भौगोलिक खोजों के कारणों की व्याख्या करें और व्याख्या करें, ठीक है ना। क्या है, भौगोलिक खोजों के कारणों की व्याख्या करें, इतना ही क्वेश्चन है, ठीक है ना। आंसर यहाँ से देखिए, भौगोलिक खोजों के कारण क्या है, निम्नलिखित है उत्तर। देखिए भौगोलिक खोज के कारण क्या है, जो नीचे लिखा हुआ है इसको हम पढ़ते हैं। चलिए, भौगोलिक खोज अर्थात धर्म युद्ध, ठीक है ना। धर्म युद्ध ग्यारहवीं ग्यारहवीं एवं बारहवीं शताब्दी में जेरूसलम की घटना घटनाक्रम थी। कहता है धर्म युद्ध क्या था, ग्यारहवीं एवं बारहवीं शताब्दी के में जेरूसलम की घटना थी। इसके दौरान यूरोप यूरोपियनों के यूरोपियनों को यह महसूस होने लगा कि दुनिया के हर पहलू को समझा जाए। क्या हुआ, उनको क्या महसूस होने लगा, दुनिया के हर पहलू को समझा जाए। अतः भौगोलिक खोज को प्रोत्साहन मिला, ठीक है ना। क्या हुआ इसके अंतर्गत, क्या हुआ, भौगोलिक खोज को क्या हुआ, प्रोत्साहन मिला। और और देखिए कस्तुनतुनिया पर क्या हुआ, कस्तुनतुनिया पर तुर्की आधिपत्य, कस्तुनतुनिया पर तुर्की का आधिपत्य होने से यूरोपीय व्यापार व्यापारियों के लिए इस मार्ग से व्यापार करना ठीक नहीं रहा, क्योंकि तुर्कों ने इस मार्ग से व्यापार के बदले भारी कर वसूलना वसूलना शुरू किया था, जिसका हल ढूंढना यूरोपवासियों यूरोपियनों के लिए आवश्यक था। नए नए आविष्कार इस काल में इस काल में हुए। नए नए आविष्कारों ने समुद्री यात्रा एवं नौसेना के विकास को आसान कर दिया। कंपास, दूरबीन, हल्के, मजबूत और तेज जहाज बन बने। इन नए देखिए जहाज बने और इन नए उपकरणों, ठीक है ना, क्या हुआ, इन नए उपकरणों एवं साहस के बल पर यूरोपीय नाविक अटलांटिक एवं भूमध्य सागर में अपने जहाज उतारे, ठीक है ना। क्या हुआ, इन्हीं के इन्हीं उपकरणों के सहारे क्या हुआ, उन्होंने अटलांटिक महासागर और भूमध्य सागर में क्या किया, अपने जहाज को उतारा। फलस्वरूप भौगोलिक खोजें, इसके फलस्वरूप क्या हुआ, भौगोलिक खोजें हुई। पुर्तगाल के राजकुमार और स्पेन की महारानी का सहयोग पुर्तगाल के राजकुमार Henry Henry the navigator navigator तथा स्पेन की महारानी इसाबेला ने भौगोलिक खोज को प्रोत्साहन दिया था, ठीक है ना। इन्हों इन लोगों ने क्या किया था, भौगोलिक खोज को क्या किया था, प्रोत्साहन दिया था तथा तथा जाने का खर्चा, जो आने आने का खर्चा आदि होता है वो देकर विदा किया था। सो गाइस, तो ये हमारा दूसरा नंबर क्वेश्चन था। अब तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सो गाइस, तीसरा नंबर क्वेश्चन है, नए अन्वेषित भूभागों को विश्व के मानचित्र पर अंकित करें करें और यह बताएं कि यह बताएं कि भौगोलिक खोज से पूर्व आप यदि यूरोप में होते तो भारत के भारत के भारत से किस प्रकार व्यापार करते, ठीक है ना। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। देखिए नए अन्वेषित भू भूभाग में, देखिए नए अन्वेषित भूभाग में क्या है, कोलंबस ने अमेरिका की खोज की उन्नीस सौ बयालीस में।
बार्थोलोमियो डियाज ने क्या किया, तो अड़तालीस में खोज की Cape of Good Hope. Vasco da Gama ने कालीकट कालीकट अर्थात भारत में उन्हें अठारह सौ चौदह सौ अंठानवे, ठीक है ना, चौदह सौ अंठानवे में प्रवेश किया। कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलिया की खोज की। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, कैप्टन कुक ने क्या किया, ऑस्ट्रेलिया की खोज की। और देखिए भौगोलिक खोज से पूर्व यदि मैं यूरोप में होता तो तो वही वही जिस वही वही मांगता जिस कोलंबस ने अपनाया था, ठीक है ना, वही मानता जिसने जिस वही मानता जो क्या था, कोलंबस ने अपनाया था और चलकर जहाज द्वारा भारत आया था। चलिए ठीक है, सो गाइस ये हमारे तीसरे नंबर प्रश्न का आंसर था। अब चौथा नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सो गाइस चौथा नंबर क्वेश्चन है, अंधकार युग से आप क्या समझते हैं? कि यहाँ पे ये क्वेश्चन है, अंधकार युग से क्या समझते हैं और अंधकार युग से बाहर आने में भौगोलिक खोज ने किस प्रकार मदद की थी, इसको समझना है, ठीक है। अब देखिए अंधकार युग होता क्या है। मध्यकालीन यूरोपीय इतिहास के अध्ययन से पता चलता है कि यह काल सामंती, ठीक है, यह क्या है, सामंती प्रवृत्तियों का काल था काल था। इस काल इस काल ने न तो व्यापार वाणिज्य इस काल में न तो व्यापार वाणिज्य गतिशील था और न ही धर्म स्वरूप उदार एवं मानवीय था, ठीक है ना। पृथ्वी, देखिए पृथ्वी के विषय में ज्ञान अल्प था, ठीक है ना, एवं अंधविश्वास से युक्त था, ठीक है ना, उस समय। और भौगोलिक ज्ञान सीमित था, अतः समुद्री व्यापार एवं व्यापार भी सीमित था। उस समय लोग लोगों को विश्वास था कि अधिकतम दूरी पर जाने पर पृथ्वी के किनारे से क्या हो जाएगा, अंत अंत में विलीन हो जाएंगे। क्या होता है, जब मान लीजिए अगर हम समुद्र में जाते हैं तो अगर सोचते हैं ना इसका कोई अंतिम रास्ता नहीं है, तो वो लोग पहले क्या सोचते थे, यहाँ तो कोई अंतिम रास्ता होता है, उस समुद्र के पार भी कोई आदमी हो सकता है, कोई जगह हो सकता है। लेकिन ये लोग क्या समझते थे कि उस पार में अगर जाएंगे तो हम क्या बोलते हैं, पृथ्वी के अंतिम छोर पर चले जाएंगे और उसके क्या बोलते हैं किनारे में गिरकर विलीन हो जाएंगे। देखिए यही अंधकार युग था, ठीक है। तो यही युग अंधकार युग के नाम से क्या हुआ, जाना जाने लगा, ठीक है। अब देखिए अब क्या लिखा हुआ है, अब देखिए अंधकार युग से बाहर आने में भौगोलिक खोजों का महत्वपूर्ण स्थान, ठीक है ना। अब पढ़ना है अंधकार युग से आने में भौगोलिक खोजों का महत्वपूर्ण स्थान, इसको देखना है। चलिए इसको देखते हैं। भौगोलिक खोजों के कारण आपसी जानकारी मिली लोग, देखिए भौगोलिक खोज के कारण क्या क्या हुआ, आपसी जानकारी मिलने लगी, लोग एक दूसरे से निकट आ गए, एशिया यूरोप की सभ्यताओं का मेल हुआ और एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति से परिचय हुआ, ठीक है ना। क्या हुआ, एक दूसरे की सभ्यता और संस्कृति से क्या हुआ, परिचय हुआ और एक दूसरे के साथ सभ्यता और संस्कृति एक दूसरे देश में चले गए। ईसाई धर्म का प्रचार हुआ अफ्रीका तथा अमेरिका में, आ, क्या हुआ, ईसाई धर्म का प्रचार अफ्रीका तथा अमेरिका में किया गया। इस धर्म व्यापक प्रचार ने चर्च की प्रभुता को कम किया। भौगोलिक खोज के कारण हुई ज्ञान में क्या हुआ, धर्म पर भी प्रभाव पड़ा, ठीक है ना। कितने ही स्थलों पर अधिकांश अधिकांशों कहते अंध अंधविश्वासियों का खंडन हुआ। इस प्रकार लोग अंधकार युग से बाहर आ गए। चलिए तो हमारा यह तो यह हमारे चौथे नंबर प्रश्न का आंसर था। और पांचवें नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और लास्ट क्वेश्चन है शायद। चलिए पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं। भौगोलिक खोज, ठीक है ना, क्या है? भौगोलिक खोज के परिणाम का वर्णन करें। इन विश्व क्या होता है, इन इन इसने विश्व पर क्या प्रभाव डाला, ठीक है ना, इसने क्या किया, विश्व पर क्या प्रभाव डाला, इसको देखना है। भौगोलिक खोज, अब देखिए भौगोलिक खोज के बारे में समझिए। भौगोलिक खोजों के दूरगामी परिणाम हुए, वे क्या है, निम्नलिखित है, वे निम्नलिखित है। ओके, चलिए अब देखते हैं क्या क्या परिणाम थे। तो व्यापार वाणिज्य पर प्रभाव, व्यापार वाणिज्य पर प्रभाव नए देशों की खोज में नए व्यापारिक संपर्कों ने यूरोप यूरोपीय व्यापार वाणिज्य शोषण से यूरोपीय देश समृद्ध होने लगे। क्या हुआ, यूरोपीय शोषण से क्या हुआ, यूरोपीय देश समृद्ध होने लगे। हुंडी ऋण पत्र आदि आदि व्यापारिक साख का विकास हुआ। जो व्यापारिक साख था वह क्या था, हुंडी ऋण पत्र इत्यादि जो व्यापारिक साख होता है, जो पैसा, उसका क्या हुआ, विकास हुआ। इसमें अस्सी वर्षों तक यूरोपीय यूरोपीय अर्थव्यवस्था चांद पर रही, ठीक है ना। इसमें क्या अस्सी वर्षों तक यूरोपीय अर्थव्यवस्था चांद पर रही। औपनिवेशिक साम्राज्य औपनिवेशिक साम्राज्य का विकास विकास साम्राज्यवाद का विकास जारी रहा। अब देखिए इंग्लैंड, हॉलैंड, स्वीडन, फ्रांस आदि देशों का क्या हुआ, कंपनी आदि देशों में क्या हुआ, कंपनी की स्थापना हुई। व्यापार वाणिज्य का विकास, इसके फलस्वरूप आधुनिक पूंजीवाद का विकास हुआ। व्यापार वाणिज्य के विकास के साथ साथ क्या हुआ, पूंजीवाद का भी विकास हुआ और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोने चांदी की लूट होने लगी। और क्या हुआ, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या हुआ, सोने चांदी की लूट होने लगी। दास, अब देखिए दास व्यापार का विकास हुआ। व्यापार में मानव श्रम की महत्ता ने दास व्यापार को प्रोत्साहित किया। गुलामों को जंगल काटने, कृषि कार्य करने के लिए मजदूरों की खरीद बिक्री होती थी। क्या होती थी, मजदूरों की खरीद बिक्री होती थी। किसके लिए, गुलामों के जंगल काटने और कृषि कार्य करने के लिए। ईसाई धर्म का का प्रसार यूरोप वाले यूरोप वाले उपनिवेशों में ईसाई धर्म का प्रचार किया, ठीक है ना। तो यही सब यही सब बातें थी भौगोलिक खोजों के परिणाम, यही सब परिणामों था और इनके विश्व पर यही सब प्रभाव था। सो गाइस इसके साथ हमारा आज का यह सेशन खत्म होता है और हमारे इसी के साथ class ninth history first chapter भौगोलिक खोजों का पूरा क्वेश्चन आंसर समाप्त होता है, ठीक है। सो गाइस ऐसा करते हैं आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को हमारा वीडियो पसंद आ रहा होगा तो हमारे आने वाले अगले वीडियो को जरूर देखिएगा और ये जो बगल में दिख रहा है वीडियो, इसको आप ज़रूर देख लीजिएगा। धन्यवाद।